ओके, तो थोड़ा वेट करिए क्योंकि अहम सपोर्ट लेवल्स के पास अब बाजार आ चुका है, बैंक निफ्टी भी और निफ्टी भी। थोड़ा वेट करेंगे हम, लेवल्स वॉच करेंगे और उसके बाद अगर इसके नीचे टिका रहता है कुछ देर और, तो फिर शॉर्ट साइड के ट्रेडर्स के लिए मौके यहाँ पर बन रहे हैं। सरकारी बैंकों में भारी बिकवाली नजर आ रही है और अब लग रहा है कि असर दिख रहा है। आरबीआई ने जो घोषणा की थी उसका असर क्लियरली दिखाई दे रहा है, क्योंकि इम्पैक्ट तो पड़ेगा उनके प्रॉफिटेबिलिटी पे, हो सकता है एक दो क्वार्टर पड़े, लेकिन ये जो मौका था फेस्टिव सीजन के पहले इस चीज की अनाउंसमेंट करना, क्योंकि अगस्त से हम देखेंगे कि शुरुआत हो चुकी होगी, उसके पहले ये घोषणा करना, ये कहीं ना कहीं नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रहा है, स्पेशली सरकारी बैंकों के फ्रंट पर, क्योंकि इनकी प्रॉफिटेबिलिटी पर सीधे सीधे असर पड़ सकता है और ब्याज दरों में भी इनके बोरोइंग कॉस्ट भी बढ़ने की बात यहाँ पर हो रही है। PNB, bank of Baroda, SBI सभी दिन के निचले स्तर पर आ चुके हैं। वैशाली, पीएसयू बैंकों में वैसे अभी थोड़ी देर पहले भी चर्चा की थी, लेकिन क्या मौजूदा कोई फ्रेश ट्रेड आपको नजर आ रहा है सरकारी बैंकों में?
फिलहाल तो मुझे नहीं आ रहा है, तो शुरुआत करेंगे SBI. SBI अभी काफी टिका हुआ है, बट अगर ये 565 लेवल्स तोड़ रहा है तो फिर SBI में भी सेलिंग हो सकती है एंड टारगेट आएंगे 540 की तरह। And likewise in fact PNB, Can Bank और Bank of Baroda फिलहाल सपोर्ट तोड़े नहीं है। We will wait के अगर सपोर्ट टूटते हैं, जैसे कि Bank of Baroda है, अगर 190 लेवल्स, 188 लेवल्स डिसाइसिवली टूटता है तो I think ये स्टॉक जा सकता है around 178। So Bank of Baroda wait and watch है, बट जैसे कि मैंने कहा, देखिए एक्सिस में शुरुआत ही हो गई है, Kotak Bank ऑलरेडी वीकनेस पे है, तो मैंने शुरुआत uh, मैं कहूंगी कि एक्सिस और कोटक से करिए and wait and watch till public sector banks की सपोर्ट लेवल्स टूटे तब शॉर्ट करिए।
ओके, तो ये नज़रिया है बैंकिंग शेयरों को लेके जहां कमज़ोरी गहराती जा रही है, तो शुरुआत आप कोटक और एक्सिस से कर सकते हैं और उसके बाद अगर ये ट्रेंड कंटिन्यू होता है तो बाकी बैंक भी हो सकता है कमज़ोरी दिखाने लगे। पर इस गिरते बाजार में एक जो काउंटर है नतीजों के दम पे क्या ज़बरदस्त आउट परफॉर्मेंस दिखा रहा है और।